क्या हाल है दोस्तों, welcome to the channel. इस video में हम लोग Quantower Trading Platform में जो Ticker Tape फीचर है उसके बारे में जानेंगे। हम लोग यहाँ पे कैसे हम लोग इस Ticker Tape ऑप्शन को डिसेबल कर सकते हैं और बाद में इसको एनेबल कर सकते हैं और कैसे हम लोग इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो Quantower Trading Platform में हमें टॉप सेक्शन में ये Ticker Tape देखने को मिलता है, जहाँ पे हम जो सिंबल सेलेक्ट करते हैं उनके करंट वैल्यूज़ और कितना चेंज हुआ है उस इंफॉर्मेशन को दिखाया जाता है। यहाँ पे अगर आपको Ticker Tape ऑप्शन नहीं चाहिए तो आप लोग इसको डिसेबल कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस Ticker Tape सेक्शन में आके राइट क्लिक करना है और व्यू में जाना है और यहाँ पे जो Ticker Tape ऑप्शन है जो चेक हुआ है इसको अनचेक करना है। जैसे ही हमने यहाँ पे अनचेक किया, ये Ticker Tape जो है वो यहाँ पे नहीं दिख रहा है। अगर आपको Ticker Tape चाहिए तो हमें इसको एनेबल करना है। उसके लिए हम लोग यहाँ पे इस टॉप एरिया में आएंगे, राइट क्लिक करेंगे, व्यू में जाएंगे और ये जो Ticker Tape है इस चेक बॉक्स को चेक करेंगे। तो यहाँ पे अभी Ticker Tape आया है। अभी हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग जो सिंबल्स हम चाहते हैं उन्हें हम जो ऑर्डर में चाहते हैं उस ऑर्डर में डिस्प्ले कर सकते हैं। तो इन्हें एडिट करने के लिए हमें यहाँ पे राइट क्लिक करना है और एडिट Ticker Tape ऑप्शन जो है इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया, आइटम कस्टमाइज़र विंडो जो है वो ओपन हो जाता है। तो पहले हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे अभी चेंजेस जो है वो अभी रिलेटिव चेंजेस के रूप में हमें दिखाई दे रहा है। मतलब है कि एक इंस्ट्रूमेंट कितना परसेंटेज मूव किया है वो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे कितना परसेंटेज मूव हुआ वो नहीं चाहिए और आपको कितना पॉइंट मूव हुआ वो चाहिए, मतलब है कि एब्सोल्यूट वैल्यूज यहाँ पे आपको चाहिए, तो आप लोगों को यहाँ पे इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से एब्सोल्यूट चेंज को सेलेक्ट करना है और अप्लाई के ऊपर क्लिक करना है। तो अभी यहाँ पे वैल्यूज़ एब्सोल्यूट चेंज के रूप में दिख रहे हैं। तो फिर से यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ और एडिट Ticker Tape ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, तो ये विंडो वापस आ जाता है। यहाँ पे आप लोग एब्सोल्यूट चेंज या रिलेटिव चेंज जो आपको चाहिए उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे जो सिंबल हम चाहते हैं उन्हें ऐड करने के लिए ऐड सिंबल ऑप्शन मिलता है और अगर हमें कुछ सिंबल्स को रिमूव करना है तो यहाँ पे उन सिंबल को डिलीट करने के लिए डिलीट बटन भी मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग अभी ऐड सिंबल के ऊपर क्लिक करेंगे और सिंबल्स को ऐड करेंगे। जैसे ही मैंने ऐड सिंबल के ऊपर क्लिक किया, सिंबल्स को सर्च करने के लिए एक विंडो ओपन हो जाता है और यहाँ पे हम लोग सर्च कर सकते हैं। मैं यहाँ पे निफ्टी माइनस आई सर्च करता हूँ तो अभी यहाँ पे फ्यूचर्स के सिंबल यहाँ पे आ गए हैं और यहाँ पे हम लोग सिंबल को सेलेक्ट करके उन्हें ऐड कर सकते हैं।
सिंबल्स को सेलेक्ट करने के लिए हमें बस उनके ऊपर क्लिक करना है, इस तरह हाईलाइट हो जाएगा। और हम लोग यहाँ पे अगर इस राइट बटन के ऊपर क्लिक करते हैं तो सिंबल ऐड हो जाएगा। अगर आपको मल्टीपल सिंबल ऐड करना है तो आपको आपके कीबोर्ड में कंट्रोल की को प्रेस करके रखना है और जो भी सिंबल्स चाहिए आपको उन्हें सेलेक्ट करना है। तो कंट्रोल की को प्रेस करके हम लोग यहाँ पे मल्टीपल सिंबल्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग इस राइट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और सिंबल्स यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। अभी इन सिंबल्स को हम जैसे ऑर्डर में चाहते हैं उस ऑर्डर में ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। उसके लिए हमें बस सिंबल के ऊपर क्लिक करना है और उसको ऊपर या नीचे ड्रैग करके रखना है, तो कुछ इस तरह। उसके बाद हमें यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक करना है तो सिंबल यहाँ पे जो ऑर्डर में हमने यहाँ पे ऐड किया है उस ऑर्डर में दिखाई देंगे। यहाँ पे अभी जितना स्पेस अलोकेट किया है Ticker Tape सिंबल्स को डिस्प्ले करने के लिए, अगर यहाँ पे ज़्यादा सिंबल है और ये स्पेस कम पड़ता है तो ये जो सिंबल्स है ये मूव करने लगेंगे। ये दिखाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ और सिंबल्स को ऐड करता हूँ। तो यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, एडिट Ticker Tape, और यहाँ पे मुझे रिलेटिव चेंज चाहिए उसको सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद ऐड सिंबल के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और मैं अभी यहाँ पे टाटा सर्च कर देता हूँ। तो मुझे बस बहुत सारे सिंबल्स को यहाँ पे ऐड करना है। मैं कुछ सिंबल्स को सेलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे उन्हें ऐड कर देता हूँ और अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो अभी आप लोग देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा सिंबल्स मैंने ऐड किया है और जो स्पेस था वो कम पड़ रहा था, उसकी वजह से ये सिंबल्स जो है ये अभी मूव करने लगे हैं। तो इस तरह हम लोग Quantower Trading Platform में Ticker Tape ऑप्शन जो है उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कर सकते हैं। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए।